आज हम बनाने जा रहे हैं उरित बड़ा इसके लिए यहां हमने तेल लिया है साथी हमने लिए दो कप उरित की दाल इसे हमने चार गंडों के लिए बिगो के रखा हुआ था वन टीस्पून जीरा वन टीस्पून काली मिर्च पाउडर चार हरी मिर्च कुछ करी लीव्स नमक, स्वादनुसार हाफ टीस्पून, सोडा लिया है हमने चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले उरित बड़े बनाने के लिए हम हमारी उरित दाल को पीस लेंगे तो यहां मैंने मेरे मिक्सी का पाउल ले लिया है मैं इसे दो पोर्शिंस में पीस हूँगी यह मैं सोखी हुई उरित दाल दाल रही हूँ अब आगे इसमें हम एड करेंगे हरी मिर्च जीरा और कुछ कड़ी पत्ते यानि करी लीव्स दाल देंगे हम इसमें और थोड़े पानी का इस्तमाल करते हुए हम इसे पीस देंगे पानी हमें थोड़ा ही इस्तमाल करना है अब इसे में पीस लीए यह हमने हमारी दाल अच्छे से पीस ली है अब इसमें हम एड करेंगे स्वादानुसार नमक और काली मिर्च पाउडर और आगे इसमें जाएगा सोडा अब इन सभी चीजों को हमें अच्छे से मिला लेना है बैटर को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम हमारे वड़े दलेंगे तो ये मैंने अब मेरा तेल रख दिया है गरम करने के लिए तेल गरम होने के बाद हम इस तरह छोटे पोर्शन्स में हमारे वड़े तल लेंगे एक गोल्डन शेड आने तक हमें हमारे वड़े फ्राई कर लेने है ये देखिए इस तरह ये हमारे वड़े अब अच्छे से फ्राई हो चुके है एक पोर्फेक्ट गोल्डन शेड आ चुका है तो चलिए अब इसे हम निकालेंगे ये मेरे गर्मा गरम क्रिस्पी उड़ित बड़े तयार है मैं इसे सामबार के साथ एंजोई कर रही हूँ आप भी जरूर ट्राइ कीजिएगा ये रेसिपी सामबार की रेसिपी भी आपको हमारे चैनल पर आसानी से मिल जाएगी आप हमारे चैनल को लाइप कीजिए लिए शेयर कीजिए और सुब्सक्राइब कीजिए और बिल्टी को वाचिए